नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शरण। अमेठी छोड़ रायबरेली से दावेदारी पेश कर चुके Rahul Gandhi को लेकर अब एक और बड़ा खुलासा जो है वो कांग्रेस के पूर्व नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने किया है। जी हां, जहां लगातार राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का विरोध करने के बाद कांग्रेस को छोड़ चुके हैं अब काफी ज्यादा नेता। अब Rahul Gandhi जो लगातार पूजा पाठ करते हुए नजर आ रहे हैं, आज उन्हीं Rahul Gandhi को लेकर आचार्य प्रमोद कृष्णम ने एक बड़ा दावा और बड़ा खुलासा किया है। दरअसल आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा है कि जिस समय पर राम मंदिर बन रहा था, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, उस समय पर Rahul Gandhi ने अपने अमेरिका में रहने वाले एक शुभचिंतक के कहने पर जो है वो अपने सहयोगियों के साथ एक बैठक की, जिसमें Rahul Gandhi ने कहा कि अगर उनकी सरकार सत्ता में आती है तो वो एक सुपर पावर कमीशन जो है वो हाई कमीशन बनाएंगे, जो कि राम मंदिर का इस फैसले को बदल देगी। जिस तरीके से राजीव गांधी की सरकार में शाह बानो मामले को पलट दिया गया था, हम राम मंदिर के फैसले को भी पलट देंगे। जी हाँ, बत्तीस साल से ज्यादा कांग्रेस में रहने वाले आचार्य कृष्णम प्रमोद जो हैं वो कांग्रेस पार्टी को अब छोड़ चुके हैं और आज वो लगातार कांग्रेस और Rahul Gandhi की विचारधारा और जिस तरीके से राम मंदिर को लेकर दिए गए बयानों को लेकर लगातार जो है वो खुलासे करते हुए नजर आते हैं। इसी के साथ आचार्य प्रमोद कृष्णम ने यह कहा है कि जब राम मंदिर का फैसला आया तो Rahul Gandhi ने अपने सभी करीबियों के साथ बैठक की और कहा कि कांग्रेस बनने के बाद हम एक महाशक्ति आयोग बनाएंगे और राम मंदिर के फैसले को पलट देंगे, जिस तरीके से राजीव गांधी ने शाहबानो के फैसले को पलट दिया था। यह एक बड़ा खुलासा जो है वो आचार्य कृष्णम प्रमोद की तरफ से किया गया है कि एक तरफ Rahul Gandhi देश को एक डोर में ले जाने के लिए बात करते हैं, कहते हैं कि हम सबका विकास करेंगे, हम धर्म पे राजनीति नहीं करते हैं, और वहीं राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर इसी कांग्रेस की तरफ से ये बात कही गई थी कि हम राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में इसीलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि हम राजनीति धर्म पे नहीं करना चाहते हैं।
जो राम का नहीं है वो राष्ट्र का नहीं हो सकता है, और जो राष्ट्र का नहीं है वो राम का नहीं हो सकता है, और जो राम का नहीं है वो किसी काम का नहीं है।
अगर इस चुनाव में जो भी लोग इस देश को प्यार करते हैं वो सब के सब Narendra Modi के साथ खड़े नजर आएंगे और जो Narendra Modi के साथ खड़े नहीं होंगे वो देशद्रोही कहलाएंगे। और एक बात मैं और बता दूं, मैं कांग्रेस में 32 साल से भी ज्यादा समय मेरा बीता है। जब राम मंदिर का फैसला आया, राम मंदिर बनना शुरू हुआ, उसके बाद Rahul Gandhi जी ने अपने नजदीकी लोगों की एक बैठक में अमेरिका के रहने वाले अपने एक शुभचिंतक के कहने पर, इशारे पर, सलाह पर यह बात कही थी कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम सुपर पावर कमीशन बना करके राम मंदिर के फैसले को पलट देंगे। उन्होंने ये भी कहा था जिस तरह शाहबानो का फैसला राजीव गांधी जी ने पलटा था, तीन तलाक के मुद्दे को लेकर के शाहबानो का फैसला, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उसको बदल दिया गया था। तो जब शाहबानो का फैसला बदला जा सकता है तो राम मंदिर का फैसला क्यों नहीं बदला जा सकता है?
पर आज वही कांग्रेस का चेहरा जो है वो किस तरीके से सामने आ रहा है कि जो Rahul Gandhi आज मंदिर मंदिर जाकर पूजा प्रार्थना कर रहे हैं, आज वही Rahul Gandhi किस तरीके से राम मंदिर के फैसले को लेकर इस तरीके की बयानबाजियां, बल्कि ये तक कह चुके हैं कि अगर हमारी सरकार सत्ता में आती है तो हम राम मंदिर का फैसला पलट देंगे। देखिए, अयोध्या में राम मंदिर तो बन चुका है, फैसला पलटने की बात तो अब Rahul Gandhi की मिट्टी में मिलती हुई नजर आ रही है। पर जिस तरीके से ये बड़ा खुलासा आचार्य प्रमोद कृष्णम के द्वारा किया गया है, जिसको लेकर जनता में जो है वो एक अलग तरीके का रोष सोशल मीडिया पर नजर आ रहा है और लोग अब ये तक कह रहे हैं कि Rahul Gandhi नहीं बल्कि पूरी कांग्रेस का ही है ये चेहरा। जिस तरीके से अभी कुछ दिन पहले तमाम कांग्रेसी राम मंदिर बनने का जो क्रेडिट है वो ये दे रहे थे कि कांग्रेस की बदौलत ही राम मंदिर बना है, क्योंकि राजीव गांधी ने जो है वो राम मंदिर का ताला खोला था। पर आज देखिए कि किस तरीके से एक तरफ तो राम मंदिर का क्रेडिट लेने की बात ये पार्टियां कर रही हैं, वहीं दूसरी तरफ किस तरीके से राम मंदिर के फैसले को पलटने की बात पहले ही Rahul Gandhi अपने सहयोगियों के द्वारा कर चुके हैं। खैर, अगर हम बात करें आचार्य कृष्णम प्रमोद की, तो देखिए उन्होंने सीधे-सीधे तौर पर बताया है कि Rahul Gandhi ने ये तमाम बातें जो हैं वो अपने करीबियों के साथ शेयर की, उनके साथ बैठक की और ये तमाम बातें Rahul Gandhi ने जो है वो अपने अमेरिका में शहीदे से लिए गए थे। अब देखना अहम रहेगा कि आखिरकार Rahul Gandhi एक तरफ भारत को आगे ले जाने की लगातार चुनावी दावे कर रहे हैं कि हम पे भरोसा करो, हम देश बदलेंगे या हाथ बदलेगा हालात, पर यही हाथ यानी कि यही कांग्रेस किस तरीके की मंशा आज अपने दिल में लिए बैठी है। वहीं अगर हम बात करें आचार्य कृष्ण प्रमोद की, तो जहां उन्होंने ये बात का खुलासा किया है कि Rahul Gandhi ने राम मंदिर पर जो 19 नवंबर को फैसला आया था 2019 में, उस समय पर Rahul Gandhi ने एक तरफ अपने सहयोगियों के साथ एक तरफ फैसला बदलने की बात की, जिसमें पार्टी के एक संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित यानी कि वकील भी शामिल हैं। दरअसल अगर हम बात करें शाहबानो के मामले की, जिसका एग्जाम्पल देकर Rahul Gandhi ने यह कहा कि हम राम मंदिर का फैसला बदल देंगे और उसे पलट देंगे। दरअसल शाहबानो के मामले की बात यहां पर इसीलिए सामने आई क्योंकि 1985 में सर्वोच्च न्यायालय ने इंदौर की मुस्लिम महिला शाहबानो के पक्ष में फैसला सुनाया था, जिन्होंने तलाक के बाद अपने पति के भरण पोषण की मांग की थी। लेकिन प्रधानमंत्री राजीव गांधी की नेतृत्व वाली तत्कालीन कांग्रेस सरकार ने एक अधिनियम के मान अधिनियम के चलते जो है वो उस फैसले को पलट दिया था। यानी कि फिर एक बार जो है वो राहुल इसी Rahul Gandhi इसी तरीके की प्लानिंग कर रहे थे कि अगर उनकी सरकार आ जाती है वापस तो वो जो है वो फैसला पलट देंगे, पर उसमें अब काफी ज्यादा देर हो चुकी है। जो Rahul Gandhi अभी धर्म और सनातन धर्म को लेकर तमाम बड़े बयान दे रहे थे, अब कहा जा सकता है और जो बात आज जनता कह भी रही है कि कांग्रेस का असली चेहरा और Rahul Gandhi का असली चेहरा जो है वो सामने आ चुका है और इसीलिए जो है वो तमाम बातें तुष्टीकरण को लेकर Rahul Gandhi और कांग्रेस करते हुए नजर आते हैं। एक तरफ Rahul Gandhi का बयान को लेकर ये बड़ा खुलासा कि किस तरीके से राम मंदिर को लेकर घृणा जो है वो कांग्रेस नेताओं और Rahul Gandhi में भरी हुई है, तो वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें रा-, Rahul Gandhi के रायबरेली से चुनाव लड़ने को लेकर, तो देखिए आचार्य कृष्णम प्रमोद पहले ही ये बड़ी बात कह चुके हैं कि जल्द ही कांग्रेस में दो फाड़ होने वाली है। एक वो फाड़ जो है वो जाएगा प्रियंका वाड्रा के खेमे में, तो वहीं दूसरा जो खेमा रहेगा वो रहेगा Rahul Gandhi के पास। जिस तरीके से Rahul Gandhi हो या फिर पूरी कांग्रेस राम मंदिर का विरोध करते करते जिस तरीके के बयानबाजी कांग्रेस के नेताओं के द्वारा दी गई है, उसका परिणाम हमने बीते कुछ महीनों में देखा है कि किस कदर मध्य प्रदेश से लेकर उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात तक के नेताओं ने जो है वो कांग्रेस का साथ छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। और कुछ उसी तरीके की बात जो है वो आचार्य कृष्णम प्रमोद की तरफ से जनवरी के महीने में ही बोली गई थी कि कांग्रेस के द्वारा राम मंदिर का इस कदर विरोध करना, प्रभु राम का विरोध करना जो है वो भारी पड़ेगा। और अभी देखिए कितने और नेता जो हैं वो कांग्रेस पार्टी को छोड़कर जाएंगे। खैर, इस पूरे मामले पर देखना अहम रहेगा कि एक तरफ आचार्य कृष्णम प्रमोद ने यह बड़ा खुलासा किया है, तो इस पर अब क्या जवाब आएगा Rahul Gandhi के उन सहयोगियों का जिनसे Rahul Gandhi ने ये तमाम बातें कही थी, और वहीं वो Rahul Gandhi जो आज मंदिर मंदिर घूम रहे हैं वो आखिरकार इस खुलासे पर क्या कहेंगे। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।